अध्याए चार कि यिशु मसी शरीर में होकर आया है वह परमेश्वर की ओर से है जो कोई आत्मा यिशु को नहीं मानती वह परमेश्वर की ओर से नहीं और वही तो मसीह के विरोधी की आत्मा जिसकी चर्चा तुम सुन चुके हो कि वह आने वाला है और अब भी जगत में है हे वालको तुम परमेश्वर के हो और तुमने उन पर जय पाई है क्योंकि जो तुम में है वह उससे जो संसार में बड़ा है वे संसार के हैं इस कारण वे संसार की बातें बोलते हैं और संसार उनकी सुनता है, हम परमेश्वर के हैं, जो परमेश्वर को जानता है, वह हमारी सुनता है, जो परमेश्वर को नहीं जानता, वह हमारी नहीं सुनता, इसी प्रकार हम सत्य की आत्मा और भ्रम की आत्मा को पहचान लेते हैं, हे प्रियू, हम आपस में प्रेम रखें, प्रेम परमेश्वर से है, और जो कोई प्रेम करता है, वह परमेश्वर से जन्मा है, और परमेश्वर को जानता है, जो प्रेम नहीं रखता, वह परमेश्वर को नहीं जानता, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है, जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है वह इससे प्रकट हुआ कि परमेश्वर ने अपने इकलावते पुत्र को जगत में भेजा है कि हम उसके द्वारा जीवन पाएं प्रेम इसमें नहीं कि हमने परमेश्वर से प्रेम किया पर इसमें है कि उसने हमसे प्रेम किया और हमारे पापों के प्राश्चित के लिए अपने पुत्र को भेजा हे प्रियो जब परमेश्वर ने हमसे ऐसा प्रेम किया तो हमको भी आपस में प्रेम रखना चाहिए परमेश्वर को कभी किसी ने नहीं देखा यदि हम आपस में प्रेम रखें, तो परमेश्वर हम में बना रहता है, और उसका प्रेम हम में सिद्ध हो गया है, इसी से हम जानते हैं के हम उसमें बने रहते हैं, और वह हम में, क्योंकि उसने अपने आत्मा में से हमें दिया है, और हमने देख भी लिया और गवाही देते हैं कि पिता ने पुत्र को जगत का उदार करता करके भेजा है जो कोई यह मान लेता है कि येशु परमेश्वर का पुत्र है परमेश्वर उसमें बना रहता है और वह परमेश्वर में और जो प्रेम परमेश्वर हम से रखता है उसको हम जान गए और हमें उसकी प्रतीती है परमेश्वर प्रेम है जो प्रेम में बना रहता है वह परमेश्वर में बना रहता है और परमेश्वर उसमें बना रहता है इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन हिया हो क्योंकि जैसा वै है वैसे ही संसार में हम भी है प्रेम में भै नहीं होता वरन सिद्ध प्रेम भै को दूर कर देता है क्योंकि भै से कश्ट होता है और जो भय करता है वह प्रेम में सिद्ध नहीं हुआ, हम इसलिए प्रेम करते हैं, कि पहले उसने हम से प्रेम किया, यदि कोई कहे कि मैं परमीश्वर से प्रेम रखता हूं, और अपने भाई से पैर रखे, तो वह जूठा है, क्योंकि जो अपने भाई से जिसे उसने देखा है प्रेम नहीं रखता, तो वह परमीश्वर से भी जिसे उसने नहीं देखा, प्रेम नहीं रख सकता, और उससे हमें यह आग्या मिली है कि जो कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है वह अपने भाई से भी प्रेम रखे